हेलो बच्चों, good morning. Let's do the question number five of exercise 2.5, uh, class 9th. Okay, uh, question number five is saying factorize. Here the polynomial is given and you have to factorize this. Question number four में जस्ट इसका अपोजिट था, वहाँ पे आपके पास क्या था, फैक्टर्स uh, दिए थे, आपको एक्सपेंड करना था, और यहाँ पे एक्सपेंशन दिया हुआ है और आपको उसको फैक्टराइज करना है। आइडेंटिटी वही है, ठीक है। तो अभी आप ए से वी चल रहे थे, अभी वी से ए चलना है, रास्ता वही है, ठीक है। तो अगर आपने वो किया है तो ये करने में आपको वो सॉल्व करा है क्वेश्चन नंबर फोर, तो क्वेश्चन नंबर फाइव सॉल्व करने में आपको बिल्कुल भी प्रॉब्लम नहीं आने वाली है। So let us solve. Firstly आपको इसको, ये जो आपके पास पॉलिनोमियल दिया हुआ है इसको इस तरह का बनाना है। That means a square, x के ऊपर तो स्क्वायर है लेकिन इस फोर के ऊपर भी आपको स्क्वायर बनाना है। तो बना दीजिए पहले ये टर्म्स इस तरह से बना दीजिए। आपने सिर्फ ध्यान रखना है कि आपने सिर्फ इन तीन पे ध्यान देखना और यहाँ पे माइनस पॉजिटिव का ध्यान रखना। अगर इन दो चीजों को आपने कैच कर लिया तो you have solve the question, ठीक है। यहाँ इसकी टेंशन नहीं लेनी है आपने कि मैक्सिमम बच्चे क्या करते हैं, यहाँ पे टेंशन लेते हैं कि अब इसको कैसे तोड़ें जी, ट्वेल्व एक्स वाई, ये अपने आप आएगा। अगर आपने ये तीन वैल्यूज करेक्ट निकाली है ए बी सी की और माइनस आपने ठीक से जो है वो देख लिया है कि किसके साथ आएगा, तो this is not the problem. Okay, now let us solve this. तो पहले हम इन तीन को देखते हैं और सबसे पहले आपने माइनस साइन को देखना है कि माइनस साइन कहाँ पे है। तो यहाँ पे देख रहे हो माइनस साइन इन दो जगह पे है, ठीक है। अब आप इन दो जगह पे वेरिएबल्स देखिए, यहाँ पे वाई जेड है, यहाँ एक्स जेड है, ठीक है। तो इसका मतलब है कि z वो कॉमन चीज है जिसके साथ कॉमन वेरिएबल है, जिसके साथ नेगेटिव होगा, जिसके कारण ये दोनों टर्म्स नेगेटिव हो गई है। तो that means कि अब आप 16z जब यहाँ पे लोगे तो क्या लोगे, 16 क्या होता है, फोर फोर जा, तो माइनस फोर यहाँ पे लोगे, बाकी फिर कुछ प्रॉब्लम नहीं है इस क्वेश्चन में। तो चलिए करते हैं सॉल्व करना स्टार्ट। तो चलिए इसको लिखना शुरू करिए। तो इसके साथ तो कुछ भी नहीं है, तो two x square, that means I am writing this four x square as a two x square, क्योंकि मुझे इसको ऐसे बनाना है, प्लस थ्री थ्री जा, so I write three y square. अब यहाँ पे क्या है, प्लस, लेकिन क्या बोला, z के साथ क्या है, नेगेटिव है, तो I write is minus four z square. तो अब आपने आधी जंग जीत ली है। अब आगे फिर आगे आप भूल जाइए, आगे आप आँखें बंद करके लिखिए, ठीक है। चलिए आप अभी ऐसे ही लिख लीजिए, अभी आप ऐसे ही लिख लीजिए। चलो तो आप क्या होगा, टू इंटू करिए कंपेयर, यहीं पे आप कंपैरिजन करोगे तो यहाँ पे क्या होगा, ए इज इक्वल टू, मैंने थोड़ा पहले ही लिख दिया टू एक्स, और b is equal to three y और c is equal to minus four z, बस आ गया। अब ये आपके पास अपने आप आएगा। ए की जगह पे भरिए, क्या है टू एक्स, तो भर दिया जी टू एक्स। बी की जगह पे आपको क्या दिख रहा है, थ्री वाई, तो रख दिया थ्री वाई। ओके, प्लस मेरे पे विश्वास नहीं हो रहा आपको, खुद देखिए, टू टू ज़ा फोर थ्री ज़ा ट्वेल्व, आ गया अपने आप, है ना। मैंने आपको ऐसे नहीं बोला कि ट्वेल्व को ऐसे तोड़ो, ये अपने आप आ गया, ठीक है। पर ये माइनस प्लस का ध्यान रखना है। आगे है two B C, two into B, B आपके पास कितना है थ्री वाई, और सी कितना है आपके पास? इंटू माइनस फोर जेड, इसका ध्यान रखना है आपने, ठीक है। फिर plus two into C, C फिर क्या है? Minus four z into A, A कितना है आपके पास? ए है आपके पास टू एक्स, ठीक है। अब आप चाहे मिला के देख लीजिए, आपने अपने आप इसको स्प्लिट कर दिया है। टू थ्री ज़ा सिक्स, फोर ज़ा ट्वेंटी फोर और माइनस भी चाहिए साथ में आ गया जी। टू फोर ज़ा एट, टू ज़ा सिक्सटीन और ये अपने आगे, इसकी टेंशन नहीं लेनी है आपने, ठीक है। तो ये अपने आप ऐसे आएगा। तो आगे अब कुछ नहीं करना है। अब आपको पता है कि दिस इज इक्वल टू क्या होगा, दिस, ओके। तो अब आपने देख लिया कि इसको, ये जो पॉलिनोमियल्स है आप इसको इस फॉर्म में ले आए हैं, तो विच इज इक्वल टू क्या होता है, A plus B plus C whole square. So therefore ये क्या हो जाएगा आपके पास, ये जो पूरी टर्म्स है it will be equal to क्या हो जाएगा, A plus B plus C whole square. तो ए देख लीजिए यहाँ पे कितना है, टू एक्स प्लस बी है आपके पास three y, okay, plus C है आपके पास, सी यहाँ पे माइनस फोर जेड है तो माइनस फोर जेड लिख लीजिए होल स्क्वायर, ओके। और इसका मतलब है this is multiplying two times, so I write two x plus three y minus four z, एक फैक्टर ये होगा इसका, और दूसरा फैक्टर कौन सा होगा, two x plus three y minus four z. तो ये जी, ये मैंने इस पूरे एक्सपेंशन के जो है वो ये फैक्टर्स यहाँ पे क्या कर दिए, बना दिए। तो ये this is equal to this हो गया, okay. So now let us solve the question number two, ठीक है। तो क्वेश्चन नंबर टू क्या था आपके पास, क्वेश्चन नंबर टू है आपके पास, देखना पड़ेगा, मैंने क्वेश्चन नंबर टू लिखना भूल गई, सॉरी। तो question number two is two है आपके पास two x square plus y square, it is, now let us do the question number two, मतलब क्वेश्चन नंबर फाइव का second part. Question number five second part is आपके पास है two x square plus y square plus eight z square minus two root two x y plus four root two, four root two y z minus eight x z. Okay, so by using, by using कौन सी प्रॉपर्टी करनी है आपने, by using what, a square plus b square plus c square plus two a b plus two b c plus two c a is equal to a plus b plus c whole square. Okay, we get what, यहाँ पे पहले यहाँ पे इसको यूज करना पड़ेगा, that means इसको पहले इसमें चेंज कर दीजिए। टू को कैसे स्क्वायर में लिखूं, तो लिख सकती हूँ root two x whole square, क्योंकि आप रूट टू को लिख सकते हो ना, दिस इज रूट टू, तो root two is root two square, that means root two into root two, और आपको पता है root two into root two is equal to two. So I am writing, क्योंकि मुझे स्क्वायर में लिखना है, इस फॉर्म में लाना है, इसलिए मैंने टू को लिखा root two square plus y square, y तो बेचारा अकेला है तो उसको वैसे लिखा, plus eight z square. Eight z फिर प्रॉब्लम हो गई कि एट होता है आपके पास क्या, eight, eight is equal to two into two into two. अब ये इसके तो स्क्वायर बन गया, इसके लिए फिर अभी आपने रूट टू पढ़ा है तो इसको आप लिख सकते हो two root two square. Okay, so लेकिन आप यहाँ पे ध्यान रखने वाली बात है माइनस की, नेगेटिव किस टर्म के साथ है वो देखिए। तो यहाँ पे आप क्या देख रहे हो, नेगेटिव किसके साथ है, जहाँ पे भी एक्स है वहाँ पे नेगेटिव है, तो that means x यहाँ पे आपका नेगेटिव होगा, इस चीज का भी आपने ध्यान रखना है। जेड नेगेटिव नहीं है, जो जिस भी टर्म के साथ एक्स है वो नेगेटिव है, तो that means x यहाँ पे नेगेटिव है। Plus y square plus z square, z को क्या होगा फिर two root two z whole square plus two into a कितना है आपके पास, यहीं से लग रहा है पता कितना, minus root two x into b, b कितना है यहाँ पे, तो यहाँ पे बी कितना है, b is equal to, पहले लिख लीजिए यहाँ पे, या कोई कंफ्यूज ना हो, ठीक है। A is equal to minus root two x और बी इज इक्वल टू कितना दिखाई दे रहा है y, and c is equal to two root two z. Okay, यहाँ यही हो रहा है ना, ये देखिए ए स्क्वायर, ए की जगह पे है minus root two x, b square y, y square, that means b is equal to y, and c square two root two z whole square. बस बाकी फिर आपके पास अपने आप ही आएगा टू ए बी, इसको सिर्फ तोड़ के लिखना है, अदरवाइज सिंपल लिखोगे तो भी चलेगा। तो टू फिर भी आपको लिखना पड़ेगा इसको इस तरह से स्प्लिट करके, ताकि आप लगे पता कि आपने यही आइडेंटिटी यहाँ पे यूज करी है। तो two into a into b, b is y, okay, plus two into b, b is what, y into c, c is two root two z, okay, plus two c a plus two into c, c तो यहीं से पता चल रहा है two root two z into a, a कितना है minus root two x. Okay, अब ये देखिए एट आ गया क्या नहीं आ गया, टू टू ज़ा फोर, रूट टू इंटू रूट टू, टू फोर टू ज़ा एट और जेड एक्स, एक्स जेड, ओके, और माइनस का माइनस यहाँ पे, अब यहाँ पे प्लस ही टर्म है, टू टू ज़ा फोर रूट टू वाई जेड, वाई जेड, ये अपने आप टूट गया, आपको जरूरत नहीं पड़ेगी ज्यादा सोचने की। तो we get क्या मिलता है हमको? इसका मतलब इस पूरे एक्सपेंशन को हम क्या लिख सकते हो, इसकी तरह लिख सकते हो that what, uh, क्या हो गया, ए है आपके पास minus root two x plus y plus two root two z whole square, which is further equal to, that means ये टू टाइम्स मल्टीप्लाई कर रहा है, क्या हो तो यहाँ पे होगा minus root two x plus y plus two root two z into minus root two x plus y plus two root two and z. तो दिस इज द आंसर और ये आपके पास आंसर आ गया। ठीक है, सिंपल है, कोई बड़ा कॉम्प्लिकेटेड नहीं है, बिल्कुल सिंपल।